आप लोगों का स्वागत है डेली g.k topic में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो मैं आधुनिक इतिहास से लिया हूँ, जो कि है यूरोपीय कंपनी का आगमन। और इसमें हम सब आज पुर्तगाल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो हम सब एक एक करके देखेंगे और एक एक करके टॉपिक को फिनिश करते जाएंगे एक सीरियल वेज में, ठीक है। इसके बाद डच आए, डच के रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, उसके बाद अंग्रेज से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, फ्रांस से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे और कुछ डेनिश के क्वेश्चन आएंगे, तब जाके यूरोपीय कंपनी का आगमन समाप्त होगा। तो चलिए पहले नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं। व्यापारिक दृष्टि से समुद्र के रास्ते से अमेरिका की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा कोलंबस ने। चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में ये खोजने भारत निकले थे पर चले गए अमेरिका, ठीक है। प्रश्न संख्या दो है, व्यापारिक दृष्टि से समुद्र के रास्ते से भारत की खोज किसने की? तो वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे। प्रश्न संख्या तीन है, यूरोप से भारत समुद्र के रास्ते से व्यापार करने सबसे पहले कौन आए थे? तो सबसे पहले आए थे पुर्तगाल, ठीक है। तो पुर्तगाल जो कि वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में आए थे, जैसा कि सेकेंड नंबर क्वेश्चन है। तो अगर पूछेगा यूरोप से सबसे पहले भारत कौन आए समुद्र के रास्ते से व्यापार करने, तो उसका आंसर हो जाएगा पुर्तगाल। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। चलिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, वास्को डी गामा भारत कब आए थे? तो सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को वो भारत आए थे। प्रश्न संख्या पाँच है, वास्को डी गामा किस रास्ते से भारत पहुंचे? तो केप ऑफ गुड होप, जो कि दक्षिण अफ्रीका से घूम के पहुंचे थे, केप ऑफ गुड होप उस रास्ते को बोला जाता है, ठीक है। वास्को डी गामा किसकी सहायता से भारत के केरल के कम कडाबू बंदरगाह पर पहुंचे? तो अब अब्दुल मनीद, जो कि उनके जहाज वाहक थे, ठीक है, नाविक वास्को डी गामा खुद थे और उनके साथ कौन सहायता करने के लिए आए? तो अब्दुल मनीद, ठीक है। तो प्रश्न संख्या छः का आंसर हो जाएगा अब्दुल मनीद। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सात की ओर बढ़ते हैं। पुर्तगाल ने पहली फैक्ट्री कहाँ बनाई थी? तो कोचीन में पंद्रह सौ तीन में, ठीक है। ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं हर एक एग्जाम में। प्रश्न संख्या एट देखते हैं, पुर्तगाल ने दूसरी फैक्ट्री कहाँ बनाई थी? तो कन्नूर में बनाई थी पंद्रह सौ पाँच में। प्रश्न संख्या नौ है, पुर्तगाल के पहले वायसराय कौन थे? तो फ्रांसिस्को द अल्मीडा, ठीक है। वायसराय का मतलब होता है कि जैसे जैसे पुर्तगाल का व्यापार बढ़ता गया तो उन्होंने वायसराय भेजा ताकि वहाँ पे व्यापार को अच्छे से स्थापित किया जा सके। तो उनमें से पहले वायसराय जो आए थे उनका नाम था फ्रांसिस्को दी अल्मीडा, ठीक है। और इसके बाद आप चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये नौ नंबर प्रश्न थे आपके। ऐसे ही टॉपिक वाइज कंप्लीट करते जाना है हम सबको और g.k ठोस हो जाएगा। और मुझे अनुभव है ऑडिटर प्रीलिम्स एग्जाम निकालने का और bpsc में एग्ज़ाम निकालने का, तो मैं आराम से क्वेश्चन सेट करके आपको बताऊंगा। चलिए प्रश्न संख्या दस की ओर बढ़ते हैं। ब्लू वाटर पॉलिसी यानी शांत जल की नीति किसने चलाई थी? डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। तो अल्मीडा, जो फ्रांसिस्को द अल्मीडा ने चलाई थी, जो कि पहले गवर्नर थे। इनका कहना था कि जितना समुद्री शक्ति ठोस होगा उतना पुर्तगाल के व्यापार करने के चांसेस जो हैं वो भारत में बने रहेंगे। इस कारण इन्होंने शांत जल की नीति बनाई थी। इन्होंने अपनी नौसेना को बहुत मजबूत किया था। प्रश्न संख्या ग्यारह की ओर बढ़ते हैं। पुर्तगाल के दूसरे वायसराय कौन थे? तो अल्फांसो दी अल्बुकर्क, ठीक है, अल्फांसो डी अल्बुकर्क। प्रश्न संख्या बारह की ओर बढ़ते हैं। पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो फ्रांसिस्को दी अल्बुकर्क। यही अल्बुकर्क ने ही वास्तविक पुर्तगाल की शक्ति का स्थापना की थी भारत में, इसलिए इसे वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चलिए प्रश्न संख्या तेरह देखते हैं। किसने पुर्तगालियों का मुख्यालय कोचीन बनाई? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क, जैसा कि मैंने बताया वास्तविक संस्थापक थे, इन्होंने ही मुख्यालय कोचीन बनाई। प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ते हैं। अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने कब बीजापुर के सुल्तान से गोवा जीता? मतलब वहाँ के सुल्तान आदिल शाह से गोवा जीता था 1510 ईस्वी में, ठीक है। तो ये प्रश्न संख्या चौदह था। प्रश्न संख्या पंद्रह की ओर बढ़ते हैं। भारतीय स्त्रियों से विवाह करने के लिए किस पुर्तगाली शासक ने प्रोत्साहित किया? तो इसका भी आंसर हो जाएगा अल्फांसो डी अल्बुकर्क। इन्होंने भारतीय स्त्रियों से विवाह करने के लिए वहाँ के जो कि पुर्तगाल के जितने भी आदमी थे उनको प्रोत्साहित किया ताकि व्यापार को और ज़्यादा समृद्धि मिल सके। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। पुर्तगाल के तीसरे वाइसराय कौन थे? तो नीनो डी कोना। पहले हो गए अल्मीडा, दूसरे हो गए अल्बुकर्क और ये तीसरे वाइसराय थे नीनो डी कोना। प्रश्न संख्या सत्रह की ओर बढ़ते हैं। किस पुर्तगाली शासक ने कोचीन से मुख्यालय गोवा ले गया? ऐसा क्वेश्चन बार बार देखने को मिलता है, तो इसका आंसर हो जाएगा नीनो डी कोना। प्रश्न संख्या अठारह की ओर बढ़ते हैं। कौन अपने आप को सागर का स्वामी मानते थे? तो पुर्तगाल बोलते थे कि हम सब सागर के स्वामी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए प्रश्न संख्या उन्नीस की ओर बढ़ते हैं। किसने भारत में प्रिंटिंग प्रेस यानी छपाई मशीन की शुरुआत की? तो इसका श्रेय पुर्तगालियों को हो जाता है। प्रश्न संख्या बीस, ये क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। जापान के साथ भारत का व्यापार करने की शुरुआत किसने की? तो इसका आंसर है पुर्तगालियों ने। तो पुर्तगाल के समय से ही भारत और जापान के रिलेशन जो है व्यापार में बढ़े, तो इसलिए पुर्तगाली आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 21 बढ़ते हैं। 1542 ईस्वी में पुर्तगाली गवर्नर मार्टिन डिसूजा के साथ कौन प्रसिद्ध संत आए थे? तो इनका इसका आंसर हो जाएगा संत जेवियर, ठीक है। ये भी बार बार पूछे जाते हैं। तो संत जेवियर जो है वो आए थे मार्टिन डिसूजा के साथ 1542 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट अंतिम तीन प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चलिए प्रश्न संख्या 22 की ओर बढ़ते हैं। बंगाल में पुर्तगालियों ने कहाँ फैक्ट्री बनाई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा हुगली, ठीक है। क्योंकि बंगाल जो है हमेशा से यूरोप का जो एक केंद्र रहा है व्यापार का, तो इसलिए वहाँ पे पुर्तगाली ने कहाँ फैक्ट्री बनाई? तो हुगली में। चलिए प्रश्न संख्या तेईस की ओर बढ़ते हैं। बंगाल की खाड़ी में समुद्र डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? तो पुर्तगाल करते थे। यहाँ पत्रगाल हो गया है पर पुर्तगाल आप लिख लेंगे।
ठीक है, प्रश्न संख्या 24 की ओर बढ़ते हैं। बिहार में समुद्र के रास्ते से व्यापार करने सबसे पहले कौन आए? तो सबसे पहले जब पूरे भारत में पुर्तगाल आए थे तो बिहार में भी पुर्तगाल ही आएंगे, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा पुर्तगाल। तो ये 24 प्रश्न से थे पुर्तगाल से रिलेटेड, जो कि मुझे अति महत्वपूर्ण प्रश्न लगे तो मैंने इसे लिखा है, जो कि बराबर किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, चाहे वो रेलवे का एग्जाम हो या bssc का एग्जाम हो या 66, 67, 65 bpsc का एग्जाम हो। तो इन सब प्रश्न को देख लेंगे। मैं एक एक करके सारे टॉपिक के सिर्फ क्वेश्चन यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न बना के आप सबको ऐसे ही सेट बाय सेट पूरा कंप्लीट करवा दूंगा, चाहे वो साइंस का हो या फिर आपका हिस्ट्री का हो, ज्योग्राफी का हो या फिर पॉलिटी का हो, जो भी अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसमें कुछ प्रश्न छूट भी गए होंगे तो वो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए मैंने उसे नहीं करवाया। तो आप जो है ये सब प्रश्न नोट डाउन कर लेंगे एक एक करके, और कल जो टॉपिक आएगा वो डच पे आएगा, यही आधुनिक इतिहास का डच पे आएगा। तो बने रहिए वीडियो में, और वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और कोई भी अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उनके साथ शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।